लॉकडाउन ने जहां जनजीवन को पूरी तरीके से अस्त व्यस्त कर दिया है, सार्वजनिक परिवहन के साधन बंद हो गए हैं, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें भी कैंसिल हो गई हैं, लोगों का आना जाना मुश्किल हो गया है। इसकी वजह से न जाने कितने ही लोग पैदल अपने घरों की ओर चल दिए। जो पैदल नहीं जा सके वो दूसरी चीज़ का सहारा लेकर हज़ारों किलोमीटर लंबा सफ़र तय कर अपने परिवार तक पहुँचे। ऐसा ही मामला सामने आया है लंदन के स्कॉटलैंड से, जहां स्कॉटलैंड में रहने वाले एक स्टूडेंट को जब अपने माता पिता से दूर नहीं रहा गया तो वो 2000 किलोमीटर साइकिल का सफ़र तय करके 48 दिनों तक साइकिल चलाकर अपने माता पिता के पास पहुंच गया। 20 साल के इस लड़के का नाम पापादिमित्रीयो है। एबरडीन विश्वविद्यालय में इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहा ये छात्र कोरोना वायरस के फैलने के बाद से पढ़ाई बंद होने की वजह से परेशान हो गया। टाइम काफ़ी बच गया था, इसलिए उसने सोचा कि साइकिल से कोरोना वायरस से ग्रसित यूरोप से बाहर चला जाएगा। इसके बाद पापादिमित्रीयो ने अपने जाने की तैयारी शुरू की और सामान इकट्ठा करना शुरू किया। इसमें फ़ोन, पावर बैंक, कुछ ज़रूरी उपकरण, कपड़े, रेनकोट, विंड ब्रेकर, तंबू, स्लीपिंग बेड और चार दिन का भोजन पानी अपने साथ रखा। अपने सफ़र में पापादिमित्रीयो ने वो दो किताब भी अपने साथ रखी जिसे वो हर जगह अपने साथ ले जाना चाहते हैं। पहले दिन निकल जाने के बाद कुछ किलोमीटर की दूरी तय करने पर उन्हें डर सताने लगा कि रात में कहाँ रुकेंगे, क्योंकि उनके माता पिता नहीं जानते थे कि वो कहाँ हैं और कहाँ निकल चुके हैं। वो रोने लगे, लेकिन जैसे तैसे खुद को संभालते हुए सामने से आ रहे एक पिज़्ज़ा डिलीवरी बॉय से पूछा कि वो रात में कहाँ पर रुक सकते हैं। पिज़्ज़ा डिलीवरी बॉय ने पास में ग्रोव में जाकर वहाँ रुकने की सलाह दी, जिसके बाद उन्होंने अपने माता पिता को बताया कि वो यहाँ पहुँचे हैं और फिर अपने लिए भोजन इकट्ठा किया। यहाँ से निकलने के बाद पापादिमित्रीयो ने पीछे नहीं देखा और अपने सफ़र में कई सारी चीज़ों से निपटते हुए ये सीखा और समझा कि मुश्किल परिस्थितियों में खुद को कैसे संभाला जा सकता है। उस वक्त उन्हें ये भी समझ आया कि जीवन में कुछ रिश्ते बहुत ही ज़रूरी होते हैं। सबसे पहले उन्होंने पचहत्तर मील की दूरी तय की। इसके बाद खड़ी चढ़ाई के चलते उन्हें परेशानी हुई और एक दिन में उन्होंने लगभग 125 मील की दूरी तय की और तब उन्होंने सोचा कि इस तरह से जाने से वो अपने घर पहुंच पाएंगे। अपने सफ़र के दौरान बीच में पापादिमित्रीयो उत्तरी इंग्लैंड के शहर लीड्स में एक दोस्त के घर पहुंचे और दो दिन वहां रुके। इसके बाद उन्होंने तय किया कि उन्हें ब्रिटेन से नीदरलैंड का सफ़र तय करना है और इस सफ़र को तय करने के लिए उन्होंने साइकिल को नौका पर रखकर इस सफ़र को पार किया। चार दिन बाद वो जर्मनी के एक शिविर में पहुंचे, लेकिन कोरोना वायरस के चलते किसी ने भी उन्हें अपने घर में जगह नहीं दी। ऐसे में उन्हें सड़क या फिर पार्क में टेंट लगाकर अपनी रात गुजारनी पड़ी। इस दौरान कोरोना का डर तो था, लेकिन जैसे तैसे उन्होंने ये सब पार किया।
और आखिरकार 25 जून को एबरडीन छोड़ने के 48 दिन बाद वो ग्रीस पहुँचे और अपने माता पिता से पट्रास में मुलाकात की। उनका कोरोना वायरस का परीक्षण किया गया और रिपोर्ट नेगेटिव आई। 27 जून को एथेंस में अपने घर पहुँचे और राहत की सांस ली। साथ ही ये भी कहा कि अपने माता पिता के पास पहुँचने की ललक के चलते उनमें कितना जज्बा आ गया है ये तो वो नहीं जानते, लेकिन अब अगर कोई उनसे कहेगा कि इतनी दूर साइकिल चला लें तो वो शायद नहीं चला पाएँगे। पापादिमित्रियो के अलावा और भी कई ऐसे लोगों को देखा गया जो इस महामारी के चलते अपने परिवार से दूर थे और अपने परिवार के पास जाने के लिए उन्होंने कई तरह के जतन किए और आखिरकार अपनी मंजिल तक पहुंच ही गए।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.